नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। स्पीशीज इन न्यूज़ वाला सीरीज चल रहा था, पार्ट थ्री वीडियो है ये। पार्ट वन एंड पार्ट टू अगर आप देखे नहीं तो हंड्रेड परसेंट देख लीजिए, ये आपके प्रीलिम्स की पर्सपेक्टिव में वेरी इंपॉर्टेंट है। बिना टाइम वेस्ट के आगे चलते हैं। सबसे पहले चाइनीज पैडल फिश, ये न्यूज़ में क्यों आया था? न्यूज़ में इसलिए आया था दोस्तों कि चाइनीज साइंटिस्ट ने चाइनीज पैडल फिश को एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया है। This were one of the largest fresh water species. तो ये आप ध्यान दीजिएगा, चाइनीज पैडल फिश एक फ्रेश वाटर स्पीशीज थे। इसका लेंथ सेवन मीटर तक होता था। अब इसकी एक स्पेशलिटी क्या है ना दोस्तों, dates back to 200 million years ago. मतलब जब डायनोसिस हुआ करते थे हमारे धरती पर, तब से चाइनीज पैडल फिश का भी एग्जिस्टेंस हुआ करता था, राइट। आप देखिए, it was once common in Yangtze. Yangtze one of the major rivers है चाइना में, तो इधर ये कॉमन था before over fishing and habitat fragmentation. देखिए ये जो चाइनीज पैडल फिश का एक्सटिंक्शन का कारण, मेजर कारण क्या है? एक तो ओवर फिशिंग, दूसरा हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन। अब ये हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन क्या है, मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था और एक बार बता देता हूं। देखिए, एक पर्टिकुलर हैबिटेट में कई सारे पॉपुलेशन होता है एक स्पीशीज का, एक साथ एकदम जुड़े रहते हैं लोग, पर किसी भी वजह से जब एक हैबिटेट फ्रैगमेंट हो जाता है, मतलब देखिए दोस्तों, मान लीजिए यांगजे रिवर है। अब यांगजे रिवर में कई सारे डैम्स बना दिए इन लोगों ने। अब डैम्स बनाने से क्या होगा, जहां इनके पॉपुलेशन ज्यादा था ये कुछ इस साइड हो जाएंगे, कुछ इस साइड हो जाएंगे, है कि नहीं। तो जो इस साइड है वो धीरे धीरे इस तरफ भागेंगे, जो इस साइड है वो धीरे धीरे हो सकता है इस तरफ या इस तरफ भाग जाएंगे। तो बेसिकली इनकी जो एक साथ रहने का एक हैबिटेट था वो टूट जाएगा, फ्रैगमेंट हो जाएगा। इसी वजह से धीरे धीरे इनका को एग्जिस्टेंस पे थ्रेट आ गया, इसलिए इनका एक्सटिंक्शन हो जाएगा। मतलब ब्रीडिंग भी कम होगा ना, पॉपुलेशन कम होने से इनका जो रीजनरेशन होगा, रिप्रोडक्शन होगा, वो भी कम हो जाएगा। तो इसी वजह से इनका हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन की वजह से एक्सटिंक्शन हुआ करके बोल रहा है। ऊपर से ओवर फिशिंग भी हुआ करता था। एंड नाइनटीन सेवेंटी से इनका जो पॉपुलेशन डिक्लाइन होना शुरू किया था चाइना में। कंजर्वेशन स्टेटस बोलने से आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। अगला है दोस्तों डुगोंग। हर साल मई अट्ठाईस को वर्ल्ड डुगोंग डे मनाया जाता है। अब ये डेट याद रखने की जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि इतने सारे डेट से आपको और याद रखने के लिए, तो ये आप छोड़ सकते हो। बस आप डुगोंग के बारे में बेसिक जानकारी जान लीजिए, डेट्स वगैरह नहीं पूछा जाता है नॉर्मली। इसको सी काउ भी बोला जाता है। And it is one of the four surviving species in the order Sirenia and it is the only existing species of herbivorous mammal. ये आप ध्यान दीजिएगा। देखिए मैमल्स होते हैं जो सी में रहते हैं, पर हर्बिवोरस मैमल कम है। This is the only existing species of herbivorous mammal, मतलब सी में रहने वाला वेजिटेरियन मैमल में एक ही स्पीशीज है अभी, वो है डुगोंग, जिसको सी को भी बोला जाता है। ठीक है, इंडिया में भी दिखता है। इंडिया में हमारा कोस्टल एरियाज में दिखता है, ओडिशा, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, हर जगह में है। Dugongs are mammals that is the flagship animal of Gulf of Mannar Marine National Park. देखिए Gulf of Mannar Marine National Park कहाँ पे है? ये इंडिया है, ये श्रीलंका है। ईथर कहीं आपको मिलेगा Gulf of Mannar National Park. Ether के लिए ये फ्लैगशिप एनिमल है। और ये ध्यान दीजिएगा गल्फ ऑफ मानार एक मरीन बायोस्फीयर रिजर्व भी है हमारे देश का। और एक चीज आपको बताऊं मैं दोस्तों, ये डुगोंग न्यूज में आया था रिसेंटली, इसलिए न्यूज में आया था, तमिलनाडु में इनकी कंजर्वेशन के लिए कुछ किया है। आप एक बार गूगल में सर्च करके देख लीजिएगा, हमने वो कवर भी किया था डेली न्यूज़ में, तो न्यूज़ में तो आया था तमिलनाडु में डुगोंग कंजर्वेशन के लिए कुछ बना रहा है, मुझे याद नहीं आ रहा इसलिए मैं बता नहीं रहा हूँ। अब देखिए इनके जो फूड है मेनली सी ग्रास है, specially young shoots and roots in shallow coastal water. Speciality यह है they can consume up to 40 kilograms of sea grass, एक दिन में 40 किलो सी ग्रास खा लेते हैं, राइट। कंजर्वेशन स्टेटस बोलने से आईयूसीएन में वल्नरेबल है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में आता है। अगला है ब्लैक नेक क्रेन, ये तो काफी न्यूज में आया था क्योंकि, क्योंकि रिसेंटली हमारा यूनियन टेरिटरी लद्दाख, हमारा लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी है लद्दाख का स्टेट बर्ड इनको डिक्लेयर किया था, ठीक है, ब्लैक नेक्ड क्रेन्स। इसकी जो साइंटिफिक नेम है ये भी मैं बोलूँगा नहीं याद रखने के लिए, क्योंकि साइंटिफिक नेम्स भी कम ही पूछते हैं एग्जामिनेशंस में, नॉर्मली जो यूपीएससी एग्जाम्स में इतना पूछते नहीं है। ग्रूस निग्रिकॉलिस। अब रिसेंटली ये आसाम में साइट हुआ था, वैसे आसाम एरिया में वैसे दिखते नहीं है इसलिए न्यूज में आया था। अब this is endemic to the Tibetan plateau, Tibetan plateau के लिए एंडेमिक है, ठीक है, मतलब टिबेटन प्लेटू से रिलेट करते हैं। अब इसकी जो स्ट्रक्चर इसके बारे में बताया, पढ़ लीजिएगा। And major winter wintering breeding grounds कहाँ कहाँ पे है? देखिए हिमालयन रीजन में है, एक तो Tibet, Yunnan and Guizhou China का, एंड भूटान में भी दिखता है। And small wintering population Zangti and Zemithang valleys of Arunachal Pradesh में भी दिखता है। ये आप ध्यान दीजिएगा, ये सब वैलीज है ना, ये सब इंपॉर्टेंट है, Zangti, Zemithang. Black neck crane is central to Buddhist mythology and culture. देखिए बुद्धिस्ट मिथोलॉजी एंड कल्चर, देखिए मैंने आपको बताया कि तिब्बत के लिए एंडेमिक है, तो ऑब्वियस ही बात है जब भी कोई बर्ड्स या एनिमल्स एंडेमिक होते हैं कुछ एरिया के लिए, तो उस एरिया का जो रिलीजन है, कल्चर है, उससे हमेशा कोई रिलेशन होगा। तो ऑब्वियस ही बात है तिब्बत तो बुद्धिज्म के लिए फेमस है, बुद्धिस्ट मिथोलॉजी से एंड कल्चर से ब्लैक नेक क्रेन का काफी कनेक्शन है। कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, आईयूसीएन का नियर थ्रेटेंड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में आता है। अगला है दोस्तों ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक्स। अब ये क्या है, देखिए Bihar has decided to tag endangered greater adjutant storks locally known as Garuda with GPS trackers to monitor their movement. देखिए इनको कंसर्व करने के लिए बेसिकली जो एडजुटेंट स्टॉक्स है इनको कंसर्व करने के लिए बिहार ने इनके ऊपर जीपीएस ट्रैकर्स लगाएंगे, ठीक है। अब इनको कंसर्व करने के लिए बेसिकली इनको लोकली गरुड़ा बोला जाता है, right. The greater adjutant is one of the most threatened stork species of the world and is widely considered to be a rare bird. एक रेयर बर्ड है, ज्यादा दिखता नहीं है। And this is the most threatened stork species. Stork species में सबसे थ्रेटेंड वाला बर्ड है ये greater adjutant storks. Bhagalpur, Bhagalpur Kadwa Diara flood plains area is the third most popular breeding centre for the greater adjutant stork in the world after Assam and Cambodia. देखिए भागलपुर का Kaduva Dayara flood plains. मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, माफ कीजिएगा। तो ये third most popular breeding centre है इनके लिए। ये एरिया आप ध्यान दीजिएगा क्योंकि न्यूज़ में रहा है तो आपसे मैप क्वेश्चंस में भी पूछ सकते हैं। एंड लार्जेस्ट है आसाम में, फिर कंबोडिया में। Historically range of greater adjutant covered India and South East Asia, but today the endangered stocks are mostly found in Assam and Cambodia. ठीक है, आसाम में एंड कंबोडिया में सबसे ज्यादा दिखता है ये जो ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक्स है। कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, आईयूसीएन का एंडेंजर्ड में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का शेड्यूल 4 में है। काफी सारे एनिमल्स बर्ड्स मैंने बता दिया जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का शेड्यूल 1 में था सब, ये शेड्यूल 4 में है। ठीक है, जो अलग रहता है ना वो 100% ध्यान दीजिएगा। Maximum animals and birds schedule 1 में ही रहते हैं, ये शेड्यूल 4 में आ गया। आप देखिए व्हाइट बेलीड हेरोन, फिर से एक बर्ड आ गया, आप देख सकते हो। Rare white bellied heron spotted in Arunachal Pradesh, right. देखिए it is one of the rarest birds in the world and is found only in Bhutan, Myanmar, नमा Namdapha tiger reserve in Arunachal Pradesh. आप ये टाइगर रिजर्व इंपॉर्टेंट है, ये तो बताने की जरूरत नहीं है, तो इस एरिया में ये दिखता है। And it has also been recorded in the adjacent Kamlang tiger reserve in Lohit district in camera trap images. देखिए कमलांग टाइगर रिजर्व ये नमदाफा टाइगर रिजर्व के पास में है, इधर भी ये दिखा है, कैमरा ट्रैप्स लगाए थे उसमें इनका इमेजेस आया था। And recent sighting at a height of 1200 meters above sea level is a first at such a higher elevation in India. देखिए वैसे ये हायर एलिवेशन में दिखता नहीं था रिसेंटली। देखिए मैं जब रिसेंटली बोल रहा हूँ पिछले एक साल का बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं कि एक हफ्ते दो हफ्ते पहले। तो देखिए वैसे यूपीएससी के लिए रिसेंटली मतलब एक साल होता है, एक साल नहीं, इससे पहले का भी क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, ऐसा कोई टाइम लिमिट नहीं है, एक साल के अंदर का या छह महीने के अंदर का ही क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, मैक्सिमम ऐसे ही आता है, वो मैं बता सकता हूँ। 1200 मीटर्स अबोव सी लेवल भी इसको रेयरली साइट किया है, ठीक है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का critically endangered, wild life protection act का शेड्यूल 4 में आता है। अगला है Indian leopard, beautiful creature. Status of leopards of India 2018 report was released, इसलिए न्यूज में आया था। And Indian leopard is a leopard subspecies widely distributed on the Indian subcontinent. These are the smallest of the big cats now. देखिए जितने भी बिग कैट्स है, जैसे टाइगर हो गया, चीता हो गया, सब कुछ हो गया, इसमें सबसे स्मॉलेस्ट है लेपर्ड जो है, राइट। अब ये लेपर्ड एंड चीता एक जैसा दिखता है पर डिफरेंस है दोस्तों, ठीक है। चीता का जो गर्दन है थोड़ा सा लंबा रहता है एंड ये लेपर्ड गिर साउंड, जो गिर साउंड होता है इनका, ये प्रोड्यूस करते हैं, पर चीता का कोई साउंड नहीं है। अगर आपको पता नहीं है तो बस याद कीजिएगा कि चीता जो है फास्टेस्ट एनिमल है, पर इनका जो गले से साउंड निकलता है ना वो केवल की की करके कुछ साउंड निकलता है, ये रोर नहीं कर पाता है चीता जो है, पर लेपर्ड कर पाता है, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा। In India leopard is found in all forest types, maximum forest में आपको लेपर्ड पॉपुलेशन मिलेगा। It is also found in dry scrubs, grasslands, only exception being deserts and mangroves of Sundarbans. This is very important. जब मैं एक्सेप्शन बोलता हूं ना दोस्तों, याद दीजिए, याद करिएगा, मतलब देखिए डेसर्ट्स एंड हमारे सुंदरबंस के मैंग्रोव्स में ये नहीं दिखता है, अभी तक दिखा नहीं है, तो ये इंपॉर्टेंट है। As for the region wise distribution, highest number of 8700 leopards are found in central India and the Eastern Ghats. तो इनका मैक्सिमम पॉपुलेशन, मेजर हैबिटेट कहां पे है? सेंट्रल इंडिया में और ईस्टर्न घाट्स में।
और स्टेट की बात किया जाए, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है। वैसे मध्य प्रदेश में टाइगर का भी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, followed by Karnataka and Maharashtra. Conservation status देख लीजिए, आईयूसीएन का वल्नरेबल में, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। अगला है ढोल। अब मेरी प्रोनाउंसिएशन फिर से गलत हो सकता है, माफ कीजिएगा, मैं तो ढोल बोलता हूँ। According to new study, Karnataka, Maharashtra and Madhya Pradesh rank high in the conservation of dhole in India. ये तो काफी न्यूज में आया था दोस्तों, हमने डेली न्यूज में कवर भी किया था। ध्यान दीजिएगा, ढोल को एशियाटिक रेड डॉग भी बोलते हैं या इंडियन वाइल्ड डॉग भी बोलते हैं या माउंटेन वुल्फ भी बोलते हैं। It is native to central, south east Asia and south east Asia, right. तो बेसिकली एशिया में दिखता है, इसलिए इसको एशियाटिक रेड डॉग भी बोलते हैं। India perhaps support the largest number of dholes. इसका कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, पर ऐसा लगता है इंडिया में सबसे ज्यादा ढोल पॉपुलेशन है। सबसे ज्यादा मिलेगा आपको वेस्टर्न घाट्स में, सेंट्रल इंडिया में एंड नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। इसकी कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, आईयूसीएन का एंडेंजर्ड में है, साइट्स का अपेंडिक्स 2 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का शेड्यूल 2 में है। अगेन आपको शेड्यूल 1 से अलग कुछ मिल गया, ये ढोल जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 2 में आएगा। अगला है यूरेशियन ऑटर्स, ये आप देख सकते हो। Why in news, researchers conducting a study in Odisha Chilka lake have found the presence of a viable breeding population of Eurasian otters. देखिए ओडिशा में चिल्का लेक में, चिल्का लेक आपको पता है लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर है, लेक है इंडिया का, एक रामसार वेटलैंड साइट भी है। चिल्का लेक के बैंक्स में आईएनएस चिल्का करके एक नेवल बेस भी है जहां ट्रेनिंग होता है सेलर्स का, ठीक है। अब ये चिल्का लेक में इनका प्रेजेंस रिसेंटली साइंटिस्ट ने फाइंड किया है। Otters are carnivorous animals in the sub family Lutrinae, ठीक है, लूटिने फैमिली में, सॉरी कार्निवोरस मैमल्स है, इनकी सब फैमिली है लूटिने, राइट। कार्निवोरस मतलब क्या है, जो नॉन वेज टाइप का, जो एनिमल्स को फीड करते हैं। Species in India, smooth coated, Asian small cloud and Eurasian otters, ठीक है, ये तीन स्पीशीज है जो इंडिया में दिखता है। हैबिटेट देखिए, स्मूथ कोटेड तो ऑल ओवर इंडिया में मिलेगा, एशियन स्मॉल क्लाउड तो only in Himalayan foot hills मिलेगा आपको, and parts of eastern and south western Ghats में, यूरेशियन तो वेस्टर्न घाट्स एंड हिमालयाज में। अब इतना डीप जाने की जरूरत मुझे नहीं लगता, फिर भी आप ध्यान दीजिएगा, ये जो इंडिया में जो यूरेशियन ऑटर्स अभी न्यूज में आया तो यूरेशियन ऑटर्स का देख लेते हैं वेस्टर्न घाट्स में एंड हिमालयाज में, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, this is very important. Lives in small packs is mostly nocturnal. Nocturnal मतलब जो रात को ज़्यादा एक्टिव रहता है, and but can be diurnal in areas which are less disturb. Diurnal भी रहता है मतलब डे एंड नाइट में भी जहां लेस डिस्टर्बेंस है। कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, आईयूसीएन में नियर थ्रेटेंड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 2 में है। अगला है, सॉरी इसका और भी कुछ डिटेल्स है। Smooth coated otters are distributed throughout India from the Himalaya to south. ये मैं बता दिया ना दोस्तों, क्योंकि स्मूथ कोटेड ऑटर्स के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यूरेशियन ऑटर्स के बारे में, तो इतना डीप जाने की जरूरत नहीं है वैसे।
इसकी कंजर्वेशन स्टेटस ये स्मूथ कोटेड की बता रहा हूँ, आईयूसीएन का वल्नरेबल है, साइट्स का अपेंडिक्स 2 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 2 में है। देखिए दोस्तों बहुत सारे मैं बता रहा हूँ, टोटल मैं पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4 वीडियो में 72 स्पीशीज के बारे में बताऊंगा जो रीसेंट एक वन एक ईयर में, एक साल में इंपॉर्टेंट रहा था। तो इसमें जो मैं बहुत इंपॉर्टेंट बोलता हूँ ना, उसका कम से कम आप ये IUCN CITES wild life protection act में जो कैटेगरी आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये पढ़ना ही पड़ेगा दोस्तों। आप कौन सा कहाँ से पूछेगा ये कोई आइडिया नहीं है। मुझे पता है काफ़ी सारे इतना ज़्यादा याद रखना भी थोड़ा सा मुश्किल है, फिर भी कोशिश कीजिएगा। अगला देखिए हुलोक गिबॉन्स। हुलोक गिबॉन्स, ये फोटो इधर है, न्यूज़ में इसलिए आया था, दे आर अंडर एक्सटिंक्शन, मतलब ऐसा थ्रेट है इनके ऊपर एक्सटिंक्शन का, in the Ukhrul and Kamjong districts of Manipur. तो ये नॉर्थ ईस्ट एरिया में मैक्सिमम आपको दिखेगा। The tailless hoolock gibbon is the only ape found in India. देखिए ओनली एप, अब एप क्या आपको पता होगा, इसका टेल नहीं है, ठीक है, पूंछ नहीं है। Hoolock gibbon is categorised into two types. एक है western hoolock gibbon has a much wider range as it is found in all state of northeast, restricted between south of the Brahmaputra river and east of Dibang river. देखिए जो वेस्टर्न हुलोक गिबॉन है, ठीक है, इनका जो हैबिटेट है ये बेसिकली ब्रह्मपुत्रा के सदर्न एरिया से लेके दिबांग रिवर के ईस्टर्न एरिया तक है। ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है, ये आप ध्यान दीजिएगा। Outside India it is found in western Bangladesh and sorry eastern Bangladesh and north west Myanmar. और एक है वेस्टर्न हुलोक गिबॉन, एक मैंने बोला दो टाइप है इनका, एक वेस्टर्न हो गया एक ईस्टर्न हो गया। Eastern hoolock gibbon inhabit specific pockets of Arunachal Pradesh and Assam in India, southern China and north east Myanmar. तो इसमें जो ये पैराग्राफ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट लग रहा है, जो ब्रह्मपुत्र रिवर से दिबांग रिवर तक का इनका जो हैबिटेट है, ध्यान दीजिएगा हुलोक गिबॉन्स। इनके कंजर्वेशन स्टेटस IUCN रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है वेस्टर्न हुलोक का, वल्नरेबल है eastern hoolock, wild life protection act में दोनों शेड्यूल 1 में है। अगला है दोस्तों fishing cat, this is very important. देखिए फिशिंग कैट के बारे में काफी न्यूज आया था, इसलिए इसके बारे में एकदम प्रायोरिटी से पढ़ लीजिएगा। इनका एक सर्वे हुआ था around the Chilka lake Odisha, इसलिए न्यूज में आया था। It is a highly elusive wild cat feline species, ठीक है, कैट का कैरेक्टरिस्टिक्स है इनमें, इसलिए इनको फिशिंग कैट बोलते हैं। दिखने भी कैट जैसे है, है कि नहीं। It is found primarily in wetland and mangrove habitats. देखिए मैंग्रोव एरियाज में जहां पानी ज्यादा है, ये फिशिंग कैट्स है, ये फिश के ऊपर प्रे करते हैं, इसलिए इनको फिशिंग कैट्स बोलते हैं। तो मैक्सिमम आपको मैंग्रोव हैबिटेट्स में, वेटलैंड्स में मिलेगा जहां फिश है। हैबिटेट देखिए, foot hills of Himalayas along the Ganga and Brahmaputra river valleys, Western Ghats, patchy distribution along the Eastern Ghats, Sundarbans in West Bengal, Bangladesh, Chilka lagoon, surrounding wetlands in Odisha, Coringa, Krishna mangroves in Andhra Pradesh. ये सारे रीजन्स आप पढ़ लीजिएगा, दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट। सारे जहां रिवर्स है, वेटलैंड्स है, वही एरियाज है, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल, ठीक है, Ganga and Brahmaputra river valley, Western Ghats, सारे एरिया हो गया। State animal of West Bengal भी है, वेस्ट बंगाल का स्टेट एनिमल है। कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, आईयूसीएन का वल्नरेबल है, साइट्स का अपेंडिक्स 2 है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 है। दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट, पढ़ लीजिएगा।
अगला है दोस्तों जायंट लेदर बैक टर्टल। देखिए tourism and port development projects in Andaman and Nicobar is threatening the nesting population. देखिए नीति आयोग का एक डेवलपमेंट प्लान रिसेंटली आया था जिसमें वो आर्टिकल में लिखा था कि जायंट लेदरबैक टर्टल का जो नेस्टिंग होता है इसको ये अफेक्ट करेगा करके, ठीक है। Giant leatherback turtles are name for their shell, इसका नाम ही ये लिखा है लेदर बैक। इनके जो शेल है ये बहुत बड़ा है एंड पावरफुल है, स्ट्रॉन्ग है। Their shells are leather like rather than hard like other turtles. इनकी जो शेल है ना ये लेदर जैसा दिखता है, इसलिए इनको जायंट लेदर बैक टर्टल बोलते हैं। They are the largest of the seven species of sea turtles. आप देखिए दोस्तों एक बात मैं आपको बताऊं, जितने भी टर्टल स्पीशीज है ना ये सारे इंपॉर्टेंट है, एक बार आप नाम पढ़ लीजिएगा पूरे का। और हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा हो जाता है, olive ridley sea turtle. Olive, olive ridley तो सबसे स्मॉलेस्ट है सी टर्टल्स में, पर ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे इंडियन कोस्ट में बेसिकली तमिलनाडु, पौंडीचेरी, ओडिशा, ये सब एरियाज में इनका नेस्टिंग बहुत ज़्यादा होता है ओलिव रिडली का। तो ओलिव रिडली भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, या पढ़ लीजिएगा। एंड ओलिव रिडली का नेस्टिंग साइट्स को अरिबाड़ा बोलता है, बस याद आया मैं बता दिया आपको, ठीक है, ये भी ध्यान दीजिएगा। And they are found in all oceans except the Arctic and Antarctic. Arctic Antarctic को छोड़ के बाकी सारे ओशियंस में जायंट लेदरबैक टर्टल आपको मिलेगा। कंजर्वेशन स्टेटस वल्नरेबल है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में। मैं और एक बार बता रहा हूँ दोस्तों, जितने भी सी टर्टल है सबका नाम आप ध्यान रखिएगा और ओलिव रिडली सी टर्टल के बारे में अच्छा सा पढ़ लीजिएगा एंड जायंट लेदरबैक टर्टल के बारे में भी अभी तो मैंने बता दिया, ये भी देख लीजिएगा। अब ये ओलिव रिडली सी टर्टल के बारे में मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि 3-4 वीडियोस में मैंने खुद ये ओलिव रिडली सी टर्टल के बारे में एक्सप्लेन किया है, ठीक है, हमने कई सारे वीडियोस बनाया था। अगला है दोस्तों Indian star tortoise, smuggling of species in Andhra Pradesh. देखिए एक न्यूज़ आया था, ये जो स्टार टोर्टोइज है इनका स्मगलिंग करके आंध्र प्रदेश में। It is a species of tortoise found in dry areas and scrub forest in India, Pakistan, Sri Lanka. It is accustomed to monsoon seasons. आप देखिए दोस्तों ये जो स्टार टोर्टोइज है ना, इनका बहुत ज़्यादा इलीगल ट्रेडिंग होता है। कुछ मिथोलॉजी इनके पीछे है, ये घर में रखने से फॉर्चून आएगा ऐसा कुछ। ये ब्लैक मार्केट में बहुत पैसे में बिकता है, इसलिए इनको ये छोटा रहता है, इनको पकड़ के लोग बेचते हैं, ठीक है, ब्लैक मार्केट में, इसलिए इनका स्मगलिंग भी हो रहा था। इसके हैबिटेट देखिए, वाइड डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया में, where they live in semi desert grasslands, moist deciduous forest, they are also found on sand dunes, scrub forest, humid jungles, human altered habitats. देखिए हर जगह में आप देख सकते हो। मैं जब तमिलनाडु में सर्विस कर रहा था, I N S Parundu में, रामनाड में, उधर भी मुझे ये स्टार टोर्टोइज कई सारा देखने को मिला है, ठीक है। तो मैक्सिमम एरियाज में है ये। कंजर्वेशन स्टेटस देख लीजिए, I U C N red list का वल्नरेबल में है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 4 में है। ऑलराइट, अगला है दोस्तों हिमालयन गोल्ड। अब ये क्या है? Trading in caterpillar fungus has bolstered livelihood in western Himalayas. Himalayan gold basically एक फंगस है, endemic to Himalayan and Tibetan plateau. Photo आप इधर देख सकते हो। इसकी स्पेशलिटी क्या है ना दोस्तों, इसमें कई सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है, जैसे एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज है एंड ट्यूबरकुलोसिस को ट्रीट कर सकता है, लंग डिसऑर्डर्स को, रेस्पिरेटरी फंक्शंस को due to its antibiotic properties. अब इसमें सबसे स्पेशल क्या है ना दोस्तों, ये vitality and physical stamina increase करता है, इसलिए इसको हिमालयन वायाग्रा भी बोलते हैं। अब ये वायाग्रा किसके लिए यूज करते हैं आपको मालूम ही होगा, जो सेक्सुअल प्लेजर्स के लिए लोग यूज करते हैं वो अलग बात है। तो इसको हिमालयन वायाग्रा भी बोलते हैं और इसी की वजह से हिमालयन गोल्ड का जो रेट है ये कहीं ज्यादा है, जो मार्केट प्राइस है, इसलिए इसको गोल्ड बोला जाता है, राइट। अब देखिए हैबिटेट कहाँ पे है, इंडिया में देखा जाएगा तो उत्तराखंड में पिथौरागढ़ एंड चमोली डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज्यादा है, and apart from India China, Bhutan, Nepal में भी ये दिखता है। मैक्सिमम हिमालयन कंट्रीज है, इसके लिए हाई ऑल्टीट्यूड चाहिए। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में वल्नरेबल है। तो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों, ये स्टेटमेंट आ सकता है, it is a caterpillar fungus, basically एक फंगस है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूं, आई होप आपको समझ में आ गया हो, और एक पार्ट में बनाऊंगा पार्ट फोर, इससे मैं पूरा ये सीरीज कंप्लीट करूंगा। इसी तरह कई सारे सीरीज में लेके आऊंगा जो आपके अभी के प्रीलिम्स के लिए भी, आने वाला प्रीलिम्स के लिए भी, और भी जितने कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हैं उसके लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जुड़े रहिए। Thanks for watching, bye bye, have a nice day.